सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को भी ज़रूर दबाएं।
Hello and welcome to AD Education. मैं हूं अमित दीक्षित। आज के इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं Nios Deled के वो तीन महत्वपूर्ण cards, three important cards for Nios Deled examination. जब आप परीक्षा देने जाएंगे तो ये तीन कार्ड्स आपके पास जरूर होने चाहिए। ये जरूरी डॉक्यूमेंट हैं, तो आप इनको समझ लें आखिर तक, कोई मिस ना करें, गलती ना हो जिससे। तो समझ लेते हैं और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप इनको कैसे प्राप्त कर सकते हैं, ये भी इस वीडियो में मैं आपको क्लियर कर दूंगा जो लोग नहीं जानते होंगे। तो देखिए, यहां पर सबसे पहले अगर इंपॉर्टेंट चीज की बात करूं तो सबसे पहले नंबर पर जो कार्ड आएगा वो होगा आपका हॉल टिकट, यानी आपका इंटीमेशन कार्ड या हॉल टिकट, आप कुछ भी कह सकते हैं। तो इसको आपको डाउनलोड करना होगा क्योंकि इसी पर आपका परीक्षा केंद्र अंकित है। तो सबसे पहली चीज तो यही होगी, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं Nios की वेबसाइट से। आप जाएंगे जब D El Ed dot N I O S dot A C dot in की वेबसाइट पर, तो यहां बीच में ही आपको दिखाई देगा hall ticket intimation card for D El Ed examination. इस पर आप क्लिक करें और इस पर क्लिक करने के बाद आपको ये पेज खुलेगा जहां पर आपको एनरोलमेंट नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालना होगा, आपकी जन्म तिथि और आपका एनरोलमेंट नंबर, और सबमिट करना होगा। उसके बाद कुछ इस तरह का आपका जो Nios Deled का हॉल टिकट है वो दिखाई देगा, जहां पर आपका सेंटर का नाम होगा और साथ में होगी आपकी परीक्षाओं की जानकारी, समय की जानकारी और आपकी डिटेल्स होंगी यहाँ पर, एनरोलमेंट नंबर, रेफरेंस नंबर और बाकी आपकी जानकारी होगी, परीक्षा का माध्यम वगैरह। तो ये है format Nios DElEd hall ticket का। तो ये ऐसे डाउनलोड करें। ये था पहला कार्ड। दूसरे कार्ड की मैं बात करूं तो दूसरा होगा आपका admit card. Admit card hall ticket को लेकर कई लोग कंफ्यूज होते हैं। हॉल टिकट, इंटीमेशन कार्ड और admit card अलग है। admit card आपका एक तरह से पहचान पत्र है Nios Deled का, तो इसे आप कैसे डाउनलोड करेंगे, ये होगा दूसरा महत्वपूर्ण कार्ड। आप जाएं इसी वेबसाइट पर टीचर सेक्शन में। टीचर सेक्शन में आप जब जाते हैं तो यहां पर नीचे की तरफ आप देखेंगे, यहां पर बीच में आपको दिखाई देगा, आपको अपना ईमेल और पासवर्ड डालकर आप सबमिट कर दें तो आप अपने अकाउंट में एंटर कर जाएंगे। वहां पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड करने का admit card. और अगर नहीं जानते हैं, अपना ईमेल आप भूल गए हैं, तो यहाँ नीचे प्रिंट identity card का ऑप्शन है। इस बटन पर आप जब आप क्लिक करेंगे तो आप नेक्स्ट पेज पर पहुंचेंगे, जहां पर अपना रेफरेंस नंबर जो आपका है, उसके बाद एनरोलमेंट नंबर डालिए, अपनी जन्म तिथि डालिए और अपना नाम डालिए। तो ये चारों चीजें यहां पर डालकर आप सबमिट कर दीजिए, तो आपका admit card डाउनलोड हो जाएगा, जो कुछ इस तरह का दिखाई देगा। तो ये था दूसरा कार्ड। अब तीसरा महत्वपूर्ण कार्ड जो आपको जरूरी होगा वो होगा आपका खुद का identity card. कोई भी पहचान पत्र आपको ले जाना होगा, चाहे तो आपका आधार कार्ड हो, वोटर कार्ड हो, इन दोनों को ज्यादा प्रेफर करें, दोनों हो तो दोनों ही लेकर जाएं।
क्योंकि कई जगहों पर इन आ, किसी चीज़ की उपयोगिता है तो कई जगहों पर किसी चीज़ की, तो दोनों में से आपको एक काम आ जाएगा। अब ऐसा इसलिए है क्योंकि इसके ज़रिए आपको वेरीफाई किया जाएगा कि जो परीक्षा देने आने वाले शिक्षक हैं वो आप ही हैं। यानी कि आप जानते हैं आजकल ऐसी काफ़ी घटनाएं आपने सुनी होंगी कि किसी और की जगह कोई और पेपर देने चला जाता है और इस तरह की फ्रॉड होते हैं। तो उसके लिए ये चीज़ की जाती है कि आपको वेरीफाई किया जाए कि आप ही हैं जो यहाँ परीक्षा देने आए हैं, सारी डिटेल्स को वेरीफाई किया जाएगा। तो ये तीनों कार्ड्स आपको बहुत महत्वपूर्ण होंगे, इनको आप गलती से भी ना भूलें और लेकर जाएं। इसके अलावा अगर आपकी कोई परमिशन आपने ली है, स्पेशल परमिशन लेटर लिया है, कोई भी ऐसी चीज़ की है जो परीक्षाओं में बैठने के लिए ली है, तो वो लेटर भी ज़रूर लेके जाइए अगर की है। नहीं तो ये तीन डॉक्यूमेंट्स आपके लिए काफ़ी होंगे। तो इन तीन कार्ड्स को आप ज़रूर लेके जाएं। तो ये थी जानकारी, और भी ज़रूरी जानकारी मैं आगे देता रहूंगा आपको। तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और घंटी के आइकन को दबा लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।